नमस्कार, BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। तेघरा प्रखंड में धूमधाम से मनाया गया ईद-उल-फितर त्योहार। तेघरा प्रखंड अंतर्गत लोगों ने दी एक दूसरे को बधाई। रमजान के महीने में रोजा रखने के बाद ईद-उल-फितर भाईचारे और अमन का पैगाम लेकर आती है। आज बड़ी संख्या में लोग तेघरा प्रखंड के विभिन्न मस्जिदों में दनियालपुर जामा मस्जिद, पकठौल,किरतौल के पुरानी ईदगाह, रहमानी ईदगाह फुलवरिया गंज,जामा मस्जिद बरौनी पहुंचे और नमाज पढ़ी। करीब दो साल बाद यह मौका आया जब इतनी बड़ी संख्या में लोग एक साथ ईदगाह और मस्जिद पर इकट्ठा हुए। इस दौरान सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। तेघड़ा विधायक राम रत्न सिंह ने ईद-उल-फितर की लोगों को शुभकामनाएं दी और आशा व्यक्त की कि यह शुभ अवसर देश में एकजुटता और भाईचारे की भावना को बढ़ावा रहे। सामाजिक कार्यकर्ता मोहम्मद असजद अली, जिला जदयू के अध्यक्ष रुदल राय, तेघरा जदयू के प्रखंड अध्यक्ष देव कुमार, उपाध्यक्ष अविनाश कुमार, जिला जदयू के युवा अध्यक्ष गुलाम गौस, रंजीत कुमार उर्फ सहनी, जिला परिषद सदस्य प्रवीण शेखर एवं शिवचंद्र महतो, परवेज आलम, मास्टर अख्तर हुसैन, मास्टर मोबिन अख्तर ने भी बधाई देते हुए कहा कि सभी देशवासियों विशेषकर मुस्लिम भाइयों बहनों को मुबारक। रमजान के पवित्र महीने के बाद मनाए जाने वाला यह त्योहार समाज में भाईचारा तथा सद्भावना को मजबूत करने का पावन अवसर है। आइए इस पवित्र अवसर पर हम सबको मानवता की सेवा तथा जरूरतमंदों के जीवन को संवारने का संकल्प ले। बताते चले कि बरौनी तथा उसके आसपास के इलाकों में मुस्लिम भाइयों का पवित्र त्योहार ईद आपसी भाईचारे एवं सौहार्दपूर्ण माहौल में मनाया गया। सुबह से ही बड़ी संख्या में छोटे-छोटे बच्चे, बड़े बुजुर्ग नए परिधानों में फुलवरिया दरगाह रोड स्थित ईदगाह पहुंचकर ईद-उल-फितर की नमाज अदा करते हुए एक दूसरे को ईद की बधाई दी। इस दौरान मुस्लिम समुदाय के लोगों ने हिंदू समुदाय के लोगों से भी गले मिलकर ईद की बधाई देते हुए मिलन का प्रतीक सेवइयां भी परोसी गई। मालूम हो कि सोमवार को द्वितीय का चांद दिखने की खबर फैलते ही मुस्लिमों में खुशी की लहर दौड़ गई। उसी समय सभी एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देने लगे। ईद-उल-फितर की नमाज अदा करने से पहले रमजान उल मुबारक की आखिरी अशरे में लेकर ईद के दिन सुबह तक यतीम, मिस्किन, बेवा और बेसहारा लोगों को सदका फित्र निकालकर तकसीम किया गया, ताकि ऐसे गरीब गुरबा लोग ईद की खुशियों से महरूम ना रह जाए। तेघड़ा से अशोक कुमार ठाकुर की रिपोर्ट।